लास्ट मोमेंट पे फिल्म का टाइटल चेंज कर देने से थोड़ी कंफ्यूजन जरूर क्रिएट हुई है, but end of the day film अच्छी हो तो खोसला का घोंसला नाम की फिल्म भी हिट हो जाती है और फिल्म ही खराब बनी हो तो कभी अलविदा ना कहना जैसी रोमांटिक टाइटल वाली फिल्म भी बॉक्स ऑफिस पर धराशायी हो जाती है। तो I guess कि नेम चेंज होने से फिल्म के बिजनेस पर कोई फर्क नहीं पड़ेगा। रिव्यू करेंगे film Rashtra Kavach Om. Spy action फिल्में थ्रिल और एक्शन से भरपूर होती हैं। ज्यादातर इस तरह की फिल्मों में एडवेंचर के साथ साथ देशभक्ति वाली फील भी आती है। बस जरूरी है इन सब के साथ एक ठीक ठाक कहानी की। फिल्म में Aditya Roy Kapoor ओम राठौर का किरदार निभाते हैं, जिन्हें सरकार द्वारा एक मिशन के लिए नियुक्त किया जाता है। दरअसल फिल्म में एक साइंटिस्ट द्वारा दुश्मनों से हाथ मिलाए जाने की कहानी को आगे बढ़ाया जाता है और ओम राठौर को ये जिम्मेदारी दी जाती है कि वो सच का पता लगाए, लेकिन इसी प्रोफेशनल काम के दौरान उसे कई पर्सनल चीजों का सामना करना पड़ता है। एक समय ऐसा आ जाता है जब वो एक ऐसे दोराहे पर खड़ा हो जाता है जहां उसे कुछ हार्ड डिसीजंस लेने पड़ते हैं। फिल्म में Aditya Roy Kapoor के अलावा संजना सांघी लीड रोल में देखी जा सकती है। इनके अलावा जैकी श्रॉफ, प्रकाश राज, आशुतोष राणा जैसे कई बड़े नाम भी फिल्म को सपोर्ट करते देखे जा सकते हैं। नॉर्मली मलंग फिल्म को छोड़ दिया जाए तो Aditya Roy Kapoor lover boy kind of roles करने के लिए ही जाने जाते हैं। वो चाहे आशिकी टू हो, ये जवानी है दीवानी हो, फितूर, दावत इश्क, ओके जानू जैसी फिल्में हो, इन सभी जगह वो बहुत हल्के फुल्के नॉन एक्शन हीरो वाले रोल्स करते देखे जा सकते हैं। लेकिन राष्ट्र कवच फिल्म में वो एक्शन हीरो के तौर पर देखने को मिलते हैं, जहां उनके ढाई किलो के हाथ जब दुश्मनों पर पड़ते हैं तो वो उठते नहीं बल्कि उठ जाते हैं। तो कहने का मतलब है फिल्म में ढेर सारा एक्शन देखने को मिलता है और देखा जाए तो एक्शंस अच्छे हैं। ऐसा भी नहीं कि बेवजह से एक्शन को फिल्म में भरा गया हो, स्टोरी के मुताबिक ही एक्शंस रखे गए हैं। कुछ हद तक फिल्म देखकर साउथ मूवीज वाली फील आती है, उसी तरह का एक्शन और मसाला एंटरटेनमेंट वाली वाइब्स आती हैं। फिल्म के स्क्रीन प्ले को कटघरे में खड़ा किया जा सकता है। कहानी को जिस प्रकार से एग्जीक्यूट किया गया है वो कई बार फिल्म से कनेक्शन तोड़ता नजर आता है, यानी एंगेजिंग फील नहीं होता। I guess screen play में थोड़ी और कसावट होती तो दर्शक फिल्म से ज्यादा जुड़ पाते। कुछ इलॉजिकल सीन्स भी फिल्म को थोड़ा कमजोर बनाते हैं। स्पेशली अगर आप Aditya Roy Kapoor के सर में गोली लगने वाले सीन को देखेंगे तो आपको भी वही फील होगा जो मुझे हुआ था। एक्टिंग पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो Aditya Roy Kapoor का काम ठीक ठाक है। उनकी भारी आवाज उनके डायलॉग्स को कन्विंसिंग बनाती है। एक्शन सीन्स में भी वो बिलीवेबल लगते हैं। बस कहानी भी बिलीवेबल काइंड ऑफ होती तो आदित्य की मेहनत भी रंग ले आती। काव्या शर्मा के किरदार में संजना सांघी भी अपने किरदार को ठीक ठाक निभाती देखी जा सकती है। इनके अलावा जैकी श्रॉफ, आशुतोष राणा और प्रकाश राज जैसे एक्टर्स भी अपने किरदारों को अच्छा निभाते दिखते हैं। स्टिल I guess कि इन एक्टर्स का उपयोग और अच्छे तरीके से किया जा सकता था। फिल्म के प्रोड्यूसर अहमद खान है। फिल्म के एग्जीक्यूशन डायरेक्शन में उनकी दखल अंदाजी भी फील होती है। कई मौकों पर यह फिल्म बागी टू जैसी लगती है। फिल्म का म्यूजिक एवरेज है, कोई भी गाना सर चढ़कर नहीं बोल पाता, बट बीजीएम कुछ जगह सीन्स को सपोर्ट जरूर करती है।
फिल्म के वीएफएक्स पार्ट को भी और बेहतर किया जा सकता था और कई मौकों पर वीएफएक्स थोड़ा कमजोर मालूम होता है। फिल्म में देशभक्ति वाली फील जरूर आती है, बट एज I said इसका एग्जीक्यूशन बेहतर तरीके से होता तो फिल्म और बेहतर लेवल की बन सकती थी। स्टिल ये एक मसाला फिल्म कही जा सकती है जिसके प्रमोशन में भी समय लगाया गया है। वन टाइम वॉच फिल्म की श्रेणी में इसे डाला जा सकता है। मेरी तरफ से फिल्म को two and half star. Have a nice day.